जब मार्केट बुलिश फ़ेज़ में रहता है, यानी लगातार चढ़ता रहता है तो बहुत सारे इन्वेस्टर्स या mutual fund फंड मैनेजर्स भी वो कैश को अपने पास जमा रखते हैं, इस इंतज़ार में रहते हैं कि मार्केट जब गिरेगा तब वो इन्वेस्ट करेंगे। लेकिन जनाब, ये मार्केट कब गिरेगा, हो सकता है दस दिन लग जाए, बीस दिन लग जाए, महीने हो, दो महीने हो जाए, जो सुटेबल टाइम आपके लिए हो। तो इस बीच में जो कैश जो आपके पास है वो नॉर्मल कोर्स में फंड मैनेजर जो है वो करंट अकाउंट में रखता है और आप जो है उसको सेविंग फंड में रखते हैं। तो जनाब, सेविंग फंड में दो से ढाई परसेंट के आसपास आज का ब्याज मिलता है। तो क्या कोई ऐसी व्यवस्था नहीं है इस पैसे को कहीं और पार्क कर, पार्क कर दिया जाए for the short term period, जिससे सेविंग फंड से बेहतर रिटर्न मिल सके? जनाब बिल्कुल है, और वो फंड है overnight Fund. आज हम चर्चा करेंगे इसी overnight Fund की। इसमें बहुत सारे सवाल हैं, उस सवालों के बेसिस पे हम जवाब देंगे और देखेंगे कि ये सेविंग फंड से बेहतर रिटर्न कैसे देता है और इसके और सारे इम्पैक्ट्स क्या हैं। astound taxfin के नए वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। यदि इस वीडियो से कोई वैल्यू एडिशन होता है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। कमेंट में बेहतर जो लगा है, जो बेहतर नहीं लगा है, सारी बातों को बताएँ, जिससे हमें ये मालूम हो सके कि मैं अपने उद्देश्य में सफल हो पा रहा हूँ, नहीं हो पा रहा हूँ। और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, इसको सब्सक्राइब भी करें और बगल में जो बेल आइकॉन है उस पर पुश करें और ऑल पर भी पुश करें, ताकि हमारे सभी नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। और यदि आप नए आप सब्सक्राइब कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में न्यू सब्सक्राइबर जरूर लिखें, जिससे मुझे ये पता चल सके कि आप हमारे न्यू सब्सक्राइबर हैं। मेरा नाम डीएम झा है। सबसे पहला सवाल, overnight Fund क्या होता है? Overnight Fund डेट फंड का एक सब कैटेगरी है और जैसा कि इसके नाम से पता चलता है, ये फंड आपके फंड को ऐसे सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करते हैं जिसकी मैच्योरिटी पीरियड वन डे होती है। मतलब एक दिन की मैच्योरिटी, वो डेली मैच्योर होता है वो। इस कारण से चूंकि ये डेली मैच्योर होता है तो रिस्क की संभावनाएं इसमें काफ़ी कम है। इसकी समय सीमा क्या है और मिनिमम कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं? जैसे मैंने पहले बताया, इसकी समय सीमा एक दिन है, जो मैच्योरिटी पीरियड है उसके एक दिन की होती है और मिनिमम अमाउंट आप पाँच सौ रुपये से इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। तीसरा सवाल, इसमें आज के दिन में कितने फंड्स हैं और इसकी एसेट साइज क्या है? आज के दिन में कुल चौंतीस फंड हैं और इसकी एसेट साइज छियानवे हज़ार चार सौ नब्बे करोड़ है। अगला सवाल, इसमें रिटर्न कितना है? तो आज के दिन में पिछले एक साल में उन्होंने 6.6 परसेंट का रिटर्न दिया है और हाईएस्ट रिटर्न जो है इस चौंतीस फंड में से वो 7.16 परसेंट है और लोएस्ट रिटर्न जो है it is 6.28 percent. और हमने बताया कि एवरेज रिटर्न 6.66 परसेंट है। इसलिए यदि आप किसी भी overnight Fund में इन्वेस्ट करते हैं तो कम से कम आपको 6.26 परसेंट का एनुअल रिटर्न मिलेगा। हालांकि इनके आ, तीन वर्षों का जो रिटर्न है it is 5.67 percent, पाँच वर्षों का 4.75 परसेंट और 10 वर्षों का 5.60 परसेंट। हालांकि जैसे मैंने पहले चर्चा में की थी, ये उन इन्वेस्टर्स के लिए है इस फंड में इन्वेस्ट करना जिसको शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए कैश उनके पास 10 दिन, 20 दिन, 25 दिन, महीना के लिए पड़े हुए हैं। जैसे मैंने बताया कि फंड जो फाइनेंशियल प्लानर या एडवाइजर सजेस्ट करते हैं कि एक दो सप्ताह के लिए, 15 दिनों के लिए जिसके पास फंड सरप्लस है वो इस फंड में इन्वेस्ट करते हैं, जिस जिसको इससे अधिक के लिए फंड अवेलेबल है वो किसी और फंड में जा सकते हैं। इंपॉर्टेंट सवाल जो कि ये शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए है, जैसे मैंने बताया कि आज इन्वेस्ट करें कल मैच्योर हो जाएगा। तो यदि मैं पैसे से विड्रॉ करना चाहूँ तो पैसे मुझे कब मिलेंगे? ऑनलाइन पैसे जो हैं इसमें आज यदि कट ऑफ डेट के पहले, कट ऑफ समय के पहले यदि आप लॉगिन करते हैं या अपना रिक्वेस्ट दे देते हैं तो कल आपके अकाउंट में पैसे मिलेंगे। कल means next business day. Conditions ये है कि जब आपने फोलियो खोला हुआ था तो आपके आईएफएससी कोड, अकाउंट नंबर सब अपडेट होना चाहिए। एक और इम्पॉर्टेंट सवाल कि इसमें taxation का क्या प्रोविज़न है और यदि हम कंपेयर करें उसे सेविंग फंड के इंटरेस्ट से, दोनों में क्या फ़र्क है? जनाब इसमें जो भी capital gain होंगे उस पर टैक्स जो लगेंगे आपके जो पर्सनल इनकम टैक्स स्लैब होगा उसी हिसाब से लगेगा। यदि जीरो परसेंट है जीरो परसेंट टैक्स, यदि ट्वेंटी परसेंट है, फिफ्टीन परसेंट है, थर्टी परसेंट है, जितने परसेंट आपके इंडिविजुअल स्लैब्स हैं, जिस स्लैब में आप फॉल करते हैं उतना ही लगेगा। और यदि यही बातें हम सेविंग फंड के इंटरेस्ट की करें तो सेविंग फंड इंटरेस्ट में यदि आप ओल्ड टैक्स रिजीम को ऑप्ट करते हैं तो आपको दस हज़ार रुपये तक का एग्जम्पशन है और दस हज़ार ऊपर के दस हज़ार के ऊपर जितने इंटरेस्ट बनते हैं उस पर आपको इंडिविजुअल स्लैब के हिसाब से टैक्स लगेगा। इससे तो इससे ये दिखने में ये समझ में आता है कि इस हिसाब से सेविंग फंड का इंटरेस्ट आपको इंटरेस्ट इनकम वो बेहतर है। लेकिन जनाब यदि आप न्यू टैक्स रिजीम ऑप्ट करते हैं तो दोनों के टैक्सेसर के ट्रीटमेंट में कोई फ़र्क नहीं है। Overnight Fund का भी जो capital gain होगा आपके इंडिविजुअल टैक्स स्लैब के हिसाब से टैक्स स्लैब टैक्स चार्ज होगा, और यदि सेविंग फंड का भी इंटरेस्ट है तो वो भी आपके इंडिविजुअल टैक्स स्लैब के हिसाब से चार्ज होगा। और इन दोनों को देखते हुए <clears throat> मुझे ये लगता है क्योंकि सेविंग फंड में ढाई से दो ढाई तीन परसेंट के आसपास इंटरेस्ट मिलते हैं और यहाँ जो देखा हमने ये 6.6, 6.5 के आसपास एप्रिसिएशन हो रहा है, तो हमें लगता है कि यदि छोटे समय के लिए आपके पास पैसे हों दस दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन के लिए, तो आप overnight Fund में जा सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट सवाल है, यदि आप पूछेंगे, because जब भी mutual fund की बातें करते हैं हम तो सब मान के चलते हैं कि इक्विटी mutual fund की बातें करेंगे, डेट mutual fund की बातें कम होती हैं। तो ये सवाल आपके मन में हो सकता है कि इसको इन्वेस्ट कैसे करें हम। तो जनाब, जैसे आप इक्विटी mutual fund में ऑफलाइन ऑनलाइन जैसे करते हैं, overnight Fund में भी आप वैसे ही ऑफ ऑफलाइन ऑनलाइन इन्वेस्ट कर सकते हैं। दोनों के नेविगेशन में कोई फ़र्क नहीं है। ऑप्शंस आएंगे डेट, इक्विटी, डेट को आप को क्लिक करेंगे, डेट के बाद फिर आपको कई सारे जितने कैटेगरीज हैं, liquid fund, overnight fund, notice fund, हर तरह के फंड आपको उसमें दिखेंगे और उसके हिसाब से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। हालांकि ये मेरे विचार हैं, यदि छोटे समय के लिए पैसे Surplus Fund हो आपके पास तो आप overnight Fund में जाएं। हालांकि जैसे मैं बार बार कहता हूं, ये निर्णय आपके फाइनेंशियल विजडम पे डिपेंड करता है, यहाँ भी निर्णय आपको खुद देना पड़ेगा। Thank you.